Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज मैं आपके साथ बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर का जो कलेक्शन है वो शेयर करने वाला हूँ। इन सभी फ्लावर को जो है वो मैंने सीड से ग्रो किया था, तो अब सभी के अंदर जो फ्लावरिंग जो है वो आ चुकी है और बहुत ही रंग बिरंगे जो फूल हैं इसके ऊपर खिले हैं। तो एक एक करके सभी ब्यूटीफुल फ्लावर हम देखते हैं। तो ये आइस प्लांट से शुरुआत करता हूँ। देखिए ऑरेंज कलर है, रेड है, पिंक के अंदर वाइट शेड है और आपको नज़र आ रहा होगा। देखिए थोड़ा सा, अब ये देखिए थोड़ा सा लाइट पिंक है, उसके अंदर वाइट शेड है। ये येलो आपको नज़र आ रहा होगा। देखिए येलो कलर भी जो है आपको मेरे आइस प्लांट के अंदर मिल जाएगा। ये लाइट पिंक है। तो मैं कहूँ कि बहुत सारे जो कलर है वो मेरे आइस फ्लावर के अंदर जो है आपको देखने को मिल सकते हैं। देखिए कितने सुंदर कलर है। अभी फ्लावरिंग की शुरुआत हुई है और जैसे जैसे फ्लावर से भरेगा तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगने लगेगा। तो ये देखिए अलग अलग कलर के, और मुझे बहुत अच्छे लगते हैं आइस फ्लावर। उसके बाद जो सेकंड नंबर पे मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये है डायंथस। डायंथस को जो है वो मैंने सीड से ग्रो किया था, जिसका अपडेट भी मैंने आपके साथ शेयर किया था। ये कुछ और प्लांट है जिनको मैंने बोतल में ग्रो किया था, तो अब ये भी जो है वो फ्लावरिंग करना इन्होंने शुरू कर दिया और सबके ऊपर जो है वो लाइट कलर के फ्लावर जो है वो आने लगे। देखिए काफ़ी फ्लावरिंग जो है वो कर रहे हैं। वाइट, पिंक, पर्पल कलर के वो फ्लावर हैं आपको देखने को इसके ऊपर मिल जाते हैं। तो ये भी बहुत ब्यूटीफुल फ्लावर है। उसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट है वो हमारा नेस्टीशियम। देखिए नेस्टीशियम को भी जो है वो मैंने सीड से ग्रो किया था और ये भी जो है वो बहुत अच्छी फ्लावरिंग जो है इसने करनी शुरू कर दी है। इसके ऊपर येलो कलर के जो फ्लावर है आए हैं, प्लांट जो है वो भी काफ़ी हेल्थी है। तो ये आप देख सकते हैं कि नेस्टीशियम ग्रो हुआ। देखिए अब जो है इसके ऊपर सीडलिंग भी आनी जो है वो शुरू हो गई है। तो अगर आप सीड कलेक्ट करना चाहते हैं तो सीड भी कलेक्ट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो ब्यूटीफुल प्लांट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये है कॉर्न फ्लावर। और देखिए कॉर्न फ्लावर को मैंने बहुत बार अपनी वीडियो के अंदर दिखाया है। देखिए कितने सारे कॉर्न फ्लावर को मैंने लगभग पाँच से छः गमलों में कॉर्न फ्लावर जो है वो उगाया और मुझे ये जो प्लांट है वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। इसके फ्लावर देखिए अलग-अलग कलर, इसमें पिंक आपको दिखने को मिल जाएगा, वाइट पे ब्लू जो है वो भी नज़र आ जाएगा, पिंक है, प्योर ब्लू है, वाइट कलर भी है इसके अंदर। तो अलग-अलग पैटर्न जो है वो कॉर्नफ्लावर में आपको देखने को मिलते हैं और बहुत ही आसानी से जो है सीड से ग्रो हो जाता है। लगभग दो से ढाई महीने के अंदर जो है ये फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। तो नेक्स्ट जो ब्यूटीफुल प्लांट फ्लावर जो मैं शेयर कर रहा हूँ आपके साथ ये है डेजी, इंग्लिश डेजी। और देखिए इसको भी मैंने सीड से ग्रो किया था और सभी के अंदर एक ही कलर के जो फ्लावर है वो आए। हालांकि मैंने मिक्स कलर के जो फ्लावर सीड थे वो परचेज किए थे, पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि देखिए डेजी का जो फ्लावर होता है वो बहुत ही ब्यूटीफुल छोटे छोटे फ्लावर जो है डेजी के ऊपर लगते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने सारे डेजी के जो फ्लावर है वो मेरे गार्डन में आपने देखने को जो है वो मिल सकते हैं। तो इसको भी मैंने सीड से ही ग्रो किया था और बड़ी आसानी से तीन महीने के आसपास जो है इसने फ्लावरिंग करनी शुरू कर दी है। तो नेक्स्ट प्लांट जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये है हमारा कैलेंडुला। और आपको बता देता हूँ कि जो कैलेंडुला है वो सीड से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। कोई ख़ास तरह की सोइल की ज़रूरत नहीं होती। इसके ऊपर मोस्टली आपको येलो, ऑरेंज और वाइट कलर के, ऑफ वाइट कलर के जो फ्लावर है वो देखने को मिलते हैं। पैटर्न अलग अलग होता है। ये देखिए येलो के ऊपर दूसरा पैटर्न है, वो प्योर येलो था। ये आप ऑरेंज देखिए, अंदर भी ऑरेंज ही है। तो पैटर्न आपको डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिल जाते हैं, single petal, double petal, multi petal. ये देखिए ये भी ऑरेंज है लेकिन अंदर का जो पैटर्न है वो डिफरेंट है। तो बहुत ही सुंदर जो कैलेंडुला के फ्लावर हैं वो लगते हैं और जो मल्टी पेटल फ्लावर होता है वो बहुत ही भरा भरा जो है आपको नज़र आता है। तो इसको भी मैंने सीड से ग्रो किया था और कैलेंडुला में अब जो बहुत अच्छी फ्लावरिंग जो है वो शुरू हो गई है और काफ़ी टाइम तक ये फ्लावर करेंगे। मार्च अप्रैल तक फ्लावरिंग जो है करते रहेंगे और अप्रैल तक तो नहीं तो मार्च तक जो फ्लावरिंग है ये इनकी अंदर रहेगी। तो अभी कम से कम एक से डेढ़ महीने तक ये अच्छी फ्लावरिंग करेंगे। तो नेक्स्ट प्लांट जो है वो मेरा है स्टॉक फ्लावर। और देखिए स्टॉक को भी मैंने सीड से ही ग्रो किया था, जिसका पूरा अपडेट जो है वो सीडलिंग का शुरू से लेके एंड तक जो है वो मैंने आपके साथ शेयर किया था। स्टॉक फ्लावर को उगने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, जर्मिनेशन आसानी से हो जाता है, लेकिन फ्लावरिंग करने में कम से कम तीन से साढ़े तीन महीने लग जाते हैं। फ्लावरिंग टाइम ज़्यादा है स्टॉक फ्लावर का, और दूसरे में दो से ढाई महीने में आ जाते हैं, इसमें तीन से साढ़े तीन महीने जो है वो लग जाते हैं। तो तीन महीने का एवरेज आप मान के चलिए, बहुत ही सुंदर जो है वो स्टॉक फ्लावर है। और देखिए मेरे पास जितने भी आए हैं वो पर्पल कलर के, और इसको मैंने लो लास्ट ईयर सीड कलेक्ट किए थे उसी से मैंने कलेक्ट किया था। तो ये जो आप देख सकते हैं ये है हमारा स्वीट अलाइसम। और स्वीट अलाइसम का मैंने पूरा सीड से ग्रो करने का वीडियो आपके साथ शेयर किया था। देखिए एकदम बुके की तरह नज़र आता है स्वीट अलाइसम। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने भी उसी शेप में इसको बनाने की कोशिश की थी और जितना मैंने सोचा था ये उससे ज़्यादा जो खूबसूरत है वो मुझे इस गमले के अंदर जो है वो नज़र आया है। तो ये स्वीट अलाइसम है। कुछ और कलेक्शन भी आपको स्वीट अलाइसम की दिखाता हूँ। ये देखिए जो स्वीट अलाइसम आपको नज़र आ रहा है, इनको सबको मैंने जो है वो बॉटल के अंदर ग्रो किया था। और देखिए स्वीट अलाइसम एक ऐसा फ्लावर प्लांट है जो बहुत ही आसानी से कहूँगा मैं, बहुत आसानी से और सीड से जो बहुत जल्दी फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। ये देखिए उसके अलावा कुछ यहाँ पर आपको नज़र आ रहे होंगे जो बिल्कुल धूप में रखे, तो इनके ऊपर जो वो शीड आने भी शुरू हो गए हैं, ये देखिए। तो शीड भी कलेक्ट करने का जो टाइम है वो आ ही रहा है, लेकिन जो शेड में रखे हुए हैं वो पूरी तरह से हरे हैं। तो अगर आप स्वीट एलाइसम को थोड़ा सा और बचा के रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा शेड में इसको रख दीजिए, तो काफ़ी लंबे समय तक आपके पास ये चल जाएंगे। तो उसके बाद ये डहलिया है, मैंने सीड से ग्रो किया था, लगभग लगभग बहुत सारे फ्लावर जो है इसके ऊपर आए थे, वो सभी स्पेंट हो चुके हैं और उनके ऊपर जो सीड बनना है वो शुरू हो गया है। तो कुछ ही बचे हैं, बाकी सबके ऊपर जो सीड आ गए हैं। तो डहलिया भी बहुत ही आसानी से सीड से उग जाता है और बड़ी जल्दी जो है ये फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। दो से ढाई महीने में ये भी फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। उसके बाद है गजेनिया। देखिए गजेनिया का अपडेट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर जो है वो आया है और आपको बता देता हूँ कि गजेनिया को भी मैंने सीड से ही ग्रो किया है और गजेनिया बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है। देखिए बहुत सारे जो बर्ड्स हैं आपको इसके ऊपर नज़र आ रहे होंगे। देखिए कलर कुछ भी हो सकता है जब आप सीड से ग्रो करते हैं। ये देखिए एक और गजेनिया जिसके अंदर काफ़ी जो बर्डिंग है वो हो रही है, लेकिन अभी फ्लावरिंग इस पर नहीं हुई, तो इस पर फ्लावर का कलर जो है वो मुझे नहीं पता चला। उसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट मैं शेयर कर रहा हूँ आपके साथ पेंजी है। तो कुछ कुछ पेंजी में जो है वो मेरे फ्लावर जो है वो आ चुके हैं। ये देखिए छोटे वाला पेंजी है, इसको भी मैंने शीड से ग्रो किया था। ये देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल येलो कलर का फ्लावर जो है वो पेंजी में आपको देखने को जो है वो मिल सकता है। तो पेंजी को भी आप अपने गार्डन में विंटर में शामिल कर सकते हैं। तो ये है हमारा सबसे ज़्यादा हमने इसके ऊपर वीडियो बनाया है, ये है कॉस्मॉस का फ्लावर। और कॉस्मॉस के तीन कलर मेरे पास अवेलेबल थे, वाइट, पिंक और मेजेंटा। और आप, आपको एक यूनिक फ्लावर जो है वो मैं इसके अंदर दिखाता हूँ। देखिए ये जो फ्लावर आपको दिखा रहा है, फाइव पेटल्स इसकी पिंक और थ्री पेटल्स जो है वो मेजेंटा है। तो ये एक अमेजिंग फ्लावर जो है हम कह सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर जो है वो मैं इसको कहूँगा दोस्तों। तो ये भी बहुत आसानी से जो है वो सीड से ग्रो हो जाता है और जल्दी ही फ्लावरिंग ये करना शुरू कर देता है। अब देखिए फ्लावर तो काफ़ी है और सीड भी इसके ऊपर जो है वो फॉर्म हो रहे हैं। तो नेक्स्ट जो है हमारा मैरीगोल्ड है, गेंदा। बहुत ही आसानी से आपको पता है सीड से कटिंग से बहुत आसानी से उग जाता है, बड़ी जल्दी फ्लावरिंग करता है। जो फ्लावर होते हैं वो भी बहुत लंबे समय तक बने रहते हैं, कम से कम एक से डेढ़ महीने तक जो इसके फ्लावर हैं वो प्लांट के ऊपर पूरी तरह से बने रहते हैं। तो नेक्स्ट जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये है बबूना या एनुअल क्रिसेंथेमम के नाम से इसको जानते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर जो है इसके ऊपर आते हैं। तो उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.